फरवरी 8, 2010 को एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ Agusta Westland इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ, उस समय की यूपीए सरकार के साथ, कि 12 हेलीकॉप्टर खरीदे जाएंगे तकरीबन 600 मिलियन यूरो की लागत से। इनकी डिलीवरी डेट थी जुलाई 2013, लेकिन 2012 में, फरवरी 2012 में इटली में इसके ऊपर एक तहकीकात शुरू हुई कि अनएथिकल तरीके से इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो काम कर रही है। और फिर 26 नवंबर 2012 को उस समय के जो रक्षा मंत्री ए के एंटनी जी, उन्होंने लोकसभा में पूरे देश को इसकी जानकारी दी कि इटली में जो तहकीकात हो रही है उसके अंदर इंडिया के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसकी भी तहकीकात हो रही है। एक प्रिलिमिनरी इंक्वायरी ऑर्डर करी गई सीबीआई द्वारा 25 फरवरी 2013 और वापस ए के एंटनी साहब जो उस समय रक्षा मंत्री थे, उन्होंने दिसंबर 9 2013 को अपने स्टार्ड क्वेश्चन 55 के माध्यम से उन्होंने सबको बताया कि प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट और कई सारे और एक्ट में air chief marshal retired SP Tyagi ji और 18 और लोगों के ऊपर एक्यूजेशन लगाए गए। 25 मार्च 2013 ए के एंटनी साहब ने इंडिया टुडे के अपने एक इंटरव्यू में इसको कबूल करा कि bribes were taken in Agusta deal. उनको मैं कोट कर रहा हूं, yes corruption has taken place in the helicopter deal and bribes have been taken. Corruption हुआ है, ब्राइब ली गई है और CBI inquiry, CBI is pursuing the case vigorously. ये उन्हीं के शब्द हैं। इसमें आपको जानकारी है कि इसके ऊपर इंक्वायरी चल रही है। खास तौर से 2014 में क्रिश्चियन मिशेल के जो नोट्स हैं, जो उन्होंने अलग-अलग लोगों को भेजे हैं, उससे बहुत सी जानकारी मिलती है। क्रिश्चियन मिशेल ने एक पीटर हुलेट को एक नोट में लिखा कि Sonia Gandhi और उनके जो नजदीकी लोग हैं उनको टारगेट करिए और उनको टारगेट करके ये हमारी डील सैंक्शन होगी, हमारी डील थ्रू होगी। और उसमें फिर लिस्ट दी हुई है कौन-कौन से वो लोग हैं। उसमें अहमद पटेल साहब का भी नाम है और कांग्रेस के सब वरिष्ठ नेताओं के उसके अंदर नाम लिखे गए। यहां तक कि उसमें यह भी लिखा है कि पेमेंट किस प्रकार से अलग-अलग चार भागों में बांटा गया है और उसमें उन्होंने एएफ एब्रीविएशन है उसके अंदर लिखा है, बीयूआर एक एब्रीविएशन है उसमें लिखा है, पीओएल यानी पॉलिटिशियंस उसमें लिखा है और एपी एक एब्रीविएशन है उसके अंदर कितने पैसे उनको पे करने हैं ये सब उसके अंदर लिखा हुआ है।
जो चार्जशीट करी गई उसके अंदर बड़े साफ तरीके से लिखा गया है कि कंक्लूसिव, कंक्लूसिव तरीके से लिखा गया है कि kickbacks were paid to defence officials, bureaucrats, politicians, और ये सभी जो स्विस पुलिस ने जो डॉक्यूमेंट सीज करे हैं उनके आधार पर है। जो क्रिश्चियन मिशेल ने अपनी डिस्पोजिशन दी, उनसे जब पूछताछ हुई और पूछताछ में जो उन्होंने बातें बताई, और फिर राजीव सक्सेना जो एक और जो अक्यूज्ड है उनसे जो पूछताछ करी गई, इन सभी को जब जोड़ा जाता है तो बहुत सी बातें रिवील होती हैं। जैसे अपने कम्युनिकेशन के अंदर क्रिश्चियन मिशेल लिखते हैं 28 अगस्त 2009 में, we have pressurised the prime minister through the party elite. हमने प्रधानमंत्री को के ऊपर दबाव बनाया है पार्टी के वरिष्ठ लोगों द्वारा। वो लिखते हैं कि उनकी एक मुलाकात हुई एक इटालियन लेडी के बेटे से, इटालियन लेडी सन। उन्होंने कहा कि वो जो बेटा है वो अगला प्रधानमंत्री बनेगा और पार्टी अपनी ताकत में दिनों दिन बढ़ती जा रही है। और उन्होंने कहा कि उन बेटे से मुलाकात करके उनको कहा गया कि अपनी माँ से उनको वो समझाएँ इस बात को कि ये डील थ्रू होनी चाहिए, और उन्हें यकीन है कि ये डील थ्रू होगी। आगे ये भी लिखते हैं कि the political elite is consistently helping Agusta Westland. जो पार्टी के जो प्रमुख और वरिष्ठ लीडरशिप है, नेता है, वो लगातार Agusta Westland को पूरी तरह से मदद कर रहे हैं by intervention through prime minister's office and defence minister and lobbying to put pressure on finance minister. कहते हैं कि प्रधानमंत्री के दफ्तर के ऊपर दबाव बनाया जा रहा है इन एलिट जो पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं उनके द्वारा, और केवल प्रधानमंत्री नहीं, फाइनेंस मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर के ऊपर भी दबाव बनाया जा रहा है। दो स्ट्रीम्स हैं पेमेंट के। एक स्ट्रीम है जो गीडो हेशके एक मिडलमैन है, वो इस Agusta Westland कंपनी के अंदर ही काम करते हैं, और दूसरे जो, जो धारा है पेमेंट का वो है मिशेल, क्रिश्चियन मिशेल, और उसमें वो साफ शब्द लिखते हैं फैमिली, एफ ए एम, और उसको अब कंफ्यूज करने की कोशिश करी जा रही है कि फैमिली, आप जानते हैं कि जब एक वरिष्ठ पार्टी की बात करते हैं, उस पार्टी के अंदर एक इटालियन लेडी के बेटे की बात करते हैं, तो कौन सी पार्टी की बात हो रही होगी, और उसमें वो फैमिली जब वर्ड आता है तो वो एयर चीफ मास्टर त्यागी की, एयर, एयर चीफ मार्शल त्यागी की फैमिली तो नहीं हो सकती।
तो ये सारा का सारा घटनाक्रम और खासतौर से जहां शब्द एपी लिखा है, उन्होंने अपने जो बयान उन्होंने दिया है उसमें भी बोला है कि ये अहमद पटेल है, फैमिली एफएएम जो लिखा है वो फैमिली है, और टोटल जो पेमेंट होना है वो 700 करोड़ रुपए पेमेंट होना है। अब जब भी कांग्रेस का नाम आता है और रक्षा के सौदे आते हैं, ये बहुत दुख की बात है कि एक तरफ हमारे जवान अपना बलिदान देते हैं देश की रक्षा करने के लिए, और दूसरी तरफ जिन लोगों को सत्ता की जिम्मेदारी दी जाती है वो सेना को इक्विप करने की जगह घोटालों के जो डील करते हैं वो घोटालों के सोच विचार करके करते हैं। जहां जीप घोटाला, बोफोर्स घोटाला, टाटा ट्रक घोटाला, स्कॉर्पियन पनडुब्बी घोटाला से अब Agusta Westland घोटाला, ये सारे के सारे कांग्रेस के समय और सारे के सारे रक्षा मंत्रालय से संबंधित ये घोटाले हैं। ये 3000 करोड़ रुपए का Agusta Westland वीवीआईपी हेलीकॉप्टर का घोटाला का मैंने आपको सामने विवरण दिया अभी। कल रविशंकर प्रसाद जी जो हमारे वरिष्ठ मंत्री हैं, उन्होंने भी एक प्रेस वार्ता करी थी और प्रेस वार्ता करने का मकसद था कि कांग्रेस पार्टी के जो वरिष्ठ लोग हैं, Sonia Gandhi जी, Rahul Gandhi, इस घोटाले पे अपने बड़े नेताओं का नाम आने पर स्पष्टीकरण दें, जवाब दें, लेकिन अभी तक चुप्पी और खामोशी ही मिली है वहां से। इस चुप्पी का मतलब हम क्या समझें? इस चुप्पी का मतलब पूरा देश क्या समझे? जो व्यक्ति बार-बार छोटी-छोटी चीजों के ऊपर ट्वीट करता है वो इतने बड़े घोटाले जिसका स्पष्टीकरण सामने आ रहा है, जिसके अंदर इटली में भी तहकीकात और भारत के अंदर भी जो तहकीकात हुई उसमें नाम स्पष्ट रूप से सामने आ रहे हैं, उसके बावजूद भी ये परिवार चुप्पी साधे हुए। रक्षा डील में सीधे-सीधे कांग्रेस के घोटाले। क्या कारण है कि कांग्रेस घोटालों के साथ हमेशा रक्षा डील करती है? क्या कारण है कि Rahul Gandhi जी अभी तक चुप हैं? मैं आग्रह करता हूं कि इस बात पर स्पष्टीकरण दें, इस बात पर जवाब दें, अपने वरिष्ठ नेताओं जिनके नाम आ रहे हैं उसके ऊपर देश को जागृत करें। राफेल के ऊपर बार-बार कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी राफेल को ठुकरा दिया है, लेकिन Agusta Westland जिसके ऊपर इतनी तहकीकात हुई है उसके ऊपर Rahul Gandhi जी बिल्कुल चुप्पी साधे हुए हैं, खामोशी साधे हुए हैं। आपके माध्यम से भारतीय जनता पार्टी ये उम्मीद करती है कि एक पुरानी पार्टी रही इस देश की, इतने बड़े घोटाले के ऊपर स्पष्टीकरण दे। Rahul Gandhi जी या Sonia Gandhi जी इसके ऊपर अपना बयान रखें। जनता ने तो बखूबी देख लिया है किस तरह से कांग्रेस में बार-बार घोटाले हुए, किस तरह से रक्षा को सामने प्रमुखता से न रखकर रक्षा के सौदों में घोटाले को प्रमुखता पर रखते हुए काम करा गया हर बार, एक नहीं दो नहीं बार बार। आपके सामने विस्तार से सारे घोटाले रखे। और Agusta Westland का घोटाला का जो सारा जो उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है अभी तक, उसको संक्षिप्त रूप में जो जो नाम आए हैं वो सभी आपके सामने रखे गए। अब जरूरत है कि कांग्रेस इसके ऊपर चुप्पी तोड़े और देश को जवाब दे। धन्यवाद।
सर, आपको लगता है कि जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी के अंदर बहुत सारे लोग जो है वो मुखर हो गए हैं, स्वर जो है वो बदल रहे हैं, तो आपको लगता है कि यही सब कारण रहे होंगे जिसके चलते जो है कि पार्टी के ही अंदर के बहुत सारे नेता जो है कि वो चाहते हैं कि अब पार्टी का जो नेतृत्व है, जो शीर्ष नेतृत्व है, उसको उसमें परिवर्तन होना चाहिए और लगातार इस तरीके की चीजें देखने को मिलती हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, इतना स्पष्ट है कि ये कांग्रेस के काम करने का तरीका है, जहाँ पर जो फर्स्ट फैमिली है उनकी, उसके ऊपर ना मीडिया वाले कुछ लिख सकते थे, ना उनके, उनका नाम कहीं आ सकता था। लेकिन जितने घोटाले होते थे उन्हीं के आश्रय से होते थे, उन्हीं के आशीर्वाद से होते थे। क्योंकि एक पार्टी जो इस तरह से एक परिवार चलाता है, उसमें जो भी काम होता है वो उस परिवार के इशारे पर ही होता है। इससे पहले भी Agusta Westland का नाम आया था। राजीव गांधी जी जब प्रधानमंत्री थे उस समय 20 वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर खरीदे गए थे। एक हेलीकॉप्टर का क्रैश हुआ, उसके बाद एक इन्वेस्टिगेशन हुई और इस इन्वेस्टिगेशन के बाद 19 हेलीकॉप्टर जो पवन हंस के पास थे वेस्टलैंड के, उनको सबको ग्राउंडेड कर दिया गया। तो यह पहली बार नहीं है, यह बार-बार हुआ है और एक ही परिवार के इशारे पर हुआ है। और इसलिए जरूरी है कि आज देश जब जागरूक होता जा रहा है हर चीज पे, आप सबके माध्यम द्वारा, यह परिवार जवाब दे।
सर, कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था उसके वो मैंने ट्वीट किया था, तो सलमान खुर्शीद जी ने ट्वीट किया है, and I read, what law minister who does not know how to read the chargesheet and fails sub judice test, what you have to say on this? This is the tweet by Salman Khurshid on the Twitter response of mine.
देखिए, इसमें जरूरी बात यह है कि जिससे सवाल जवाब हो रहे थे वो विटनेस क्या कह रहा था और उस विटनेस ने जो बयान दिए हैं उस बयान में जिस जिस लोगों के नाम आए हैं, अब तहकीकात यह हो रही है कि उन लोगों के साथ कौन-कौन कनेक्टेड था, उन लोगों के ऊपर आशीर्वाद किन-किन लोगों का था।
ये बहुत गहरी इन्वेस्टिगेशन होती है जिसमें एक देश नहीं दूसरा देश भी इन्वॉल्व होता है, उस दूसरे देश की कंपनियाँ इन्वॉल्व होती हैं। आप सब पढ़े लिखे हैं, मुझे यकीन है आपने पढ़ा होगा कितनी वेब ऑफ कंपनीज है। एक दो कंपनीज नहीं, इन्होंने 100-200 कंपनीज बना रखी हैं, उसके, उनके माध्यम से पेमेंट एक से दूसरे से तीसरे से चौथे से हो रहा है। पेमेंट्स को छुपाने की कोशिश करी गई है ताकि असलियत तक, असली व्यक्ति तक हम पहुँच ना पाए। तो इन्वेस्टिगेशन में टाइम लगेगा, लेकिन हम पहुँचेंगे जरूर। मोदी सरकार इस बात पर बिल्कुल अडिग है कि देश का पैसा देशवासियों के लिए है। रक्षा में सौदे, कहीं पे भी सौदे नहीं हो सकते। आज जो सौदे हो रहे हैं, जो डील्स हो रही हैं, वो सरकार टू सरकार हो रही है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील्स हो रही हैं। ये जितने भी घोटाले हुए, इसके अंदर कोई भी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील नहीं थी, क्योंकि वो चाहते थे कि कोई ना कोई उनका जानकार मिडलमैन हो, ताकि उस परिवार को या उस परिवार के साथ जुड़े हुए जो राजनीतिक लोग हैं उन सबको फायदा मिले।
Sir, uh, sir, uh, you have also raised question of the Congress party joining the Gupkar Alliance, and they should come out clearly on their stand on whether they are with the restoration of Article 370 or the other things. Now we know for a fact that now the lead sent, uh, the uh, local leadership of the Cong- uh, Congress party has spoken to Times Now, and they are saying that they yes.